अब आगे के लेस्न में क्या सिखेंगे होरिजंटल और वर्टिकल अडिचन अब मैं आपको सिखा रही हूँ अर अर बर्टिकल अडिचन नो सिखेंगे लिद्धन अब में नपर रिक रही हूँ 7 plus 2, 7 आएगा, plus 2, तो क्या आएगा? 9, यह concept हुआ, vertical addition, क्या हुआ, vertical है, इसी दा, vertical addition, Now, horizontal addition, horizontal addition, horizontal addition, horizontal addition means, slipping line, आपको slipping line पता ही है, ना, 7 plus 2 is equal to 9, यह दोनों बाजु-बाजु में ही लिखा है, ना, 7 plus 2 is equal to 9, यह क्या हो गया, slipping line, ना, यह दो तारे केसे addition करना सीखेंगी, तो आपकी 3rd and 4th exercise में क्या दिया है, vertical and horizontal addition दिया हुआ है, ओके, हमने क्या सीखा, vertical addition, पर addition कैसे करेंगे, या तो fingers, fingers की मदद से add कर सकते है, या तो पूल भी picture draw कर के है, ना, lines या circle draw कर, क्या दिया है, 4 plus 3, 4 plus 3, यह कौन सी sign है, plus की sign, अब इस 4 के सामने कितने circle बनाये हुए है, 1, 2, 3, 4, और 3 के सामने, 3, 1, 2, 3, जब add करना है, तो और दोलों को साथ में count करेंगे, ठीक है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, तो क्या हुआ, answer is 7, answer is 7, next example, 2 plus 5, 2 plus 5, 2 plus 5, यहां पर कितने circle बनाये है, 2, यहां पर 1, 2, 3, 4, 5, अब दोनों को मिला के count करेंगे हैं, है ना, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, तो यह हो क्या, 7, और एक तदी किसी count कर सकते हैं, कैसे 4 तो दिया ही है, फिर कितना count करना है, 3, तो हम 3 finger लगे, तो 4 एक बार, 5, 6, 7, 5, 6, 7, तो यह क्या क्या, 7, इसमें देखो, 2 number में हैं, तो में कितने add करने हैं, 5, तो 2 तो दिया ही है, तो कितने add करने हैं, 5, तो 5 fingers लेएंगे, 2 के बार, 3, 4, 5, 6, 7, यह क्या आगया, 7, तो हमने यह क्या सिखा, addition, आप picture या lines या circle draw करते हैं, उसको add करके, count करके भी कर सकते हो, और आप लोग finger से भी count कर सकते हो, ओके, तो आप हम इसके related जो exercise है, exercise 3, अब उसको solve, हमने क्या देखा, vertical addition, we have learned about the vertical addition, okay, अब हम उसकी exercise देखेंगे, exercise number 3, what is an exercise number 3, addition, so look, 7 plus 1, the first one is 7 plus 1, what we have to do, we can count with the things also, यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 circle बनाएं और यह 1, okay, so अब हम इसको क्या करेंगे, साथ में count करेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, okay, यहाँ पर क्या आएगा answer, 8, next is, 3 plus 4, 3 plus 4, so we draw here 3 lines, 1, 2, 3, हम circle की जगा पर क्या draw कर सकते है, lines, 3 and here, 1, 2, 3, 4, क्या बनाई हमने, 4 lines बनाई, अब क्या करेंगे, सबको साथ में count करेंगे ना, क्या करना है, add means, सबको साथ में count करना है, मिलाना है, तो पहले 3 को cut करेंगे, 3 के बाद, 4, 5, 6, 7, so 3 plus 4, 7, 3 plus 4, 7, यहाँ पर, 5 plus 4, मैंने finger से count करना सिखाया था, तो क्या करेंगे हम, 5 को हमारे mind में count करेंगे, और कितने fingers count करेंगे, 4, ठीक है, 4, तो 1, 2, 3, 4, 5, 5 हमारे mind में है, और 4 आगे count करेंगे, तो 5 के बाद, 5 के बाद, 6, 7, 8, 9, 6, 7, 8, 9, Now, 4 plus 2, 4 को mind में रखना है, या तो यहाँ पर 4 lines ड्रॉ करनी है, फिर 2 lines ड्रॉ करनी है, 4 के बाद, 5, 6, 5, 6, तो यह देखो, यह 4 मैंने sums कर दिये, बाखी के यह 4 आपको कहाँ पर करने है, HW में, कहाँ पर करने है, HW में, ओके, आपकी exercise 3 के नीचे दिया है, adding 1, adding 1, ओके flowers बना के दिये हैं आपकी book में, मैंने यहाँ पर क्या बनाया है, balls, 1, 2, 3, 4, 5, 5 balls, plus 1, 5 balls कोते ही, उसमें एक और add हो गया है, one more, one more, तो जब एक add करते हैं, तो उसका next number आ जाता है, जैसे 5 है, तो 6 आ गया, 5 है, तो 6 आ गया, उसका next, उसके आगे का number आ जाता है, 6, 5 plus 1, 6, cool भी number हो, उसमें हम one add करते हैं, तो उसका next number, उसका आगे का number आ जाता, जैसे तो यहाँ पर यह खड़े हैं, 1 plus 1, 2, 2 plus 1, 3, 3 plus 1, 4, 4 plus 1, 5, 5 plus 1, 6, 6 plus 1, 7, 7 plus 1, 8 and 8 plus 1, 9, तो यह क्या हो गया, हमने कितने number आट किये, only one, और देखो next number आ गया, 1 plus 1, 2 आ गया, 2 plus 1, 3 आ गया, तो उसका next number आ रहा है, उसका next number आ रहा है, अब हम इसके related next exercise 4 कम्पलीट करें, हमने addition में properties भी देखी, और properties में क्या देखा, adding 1, किसी भी number को हम one number आड करते है, किसी भी number में हम one number आड करते है, तो उसका next number, यानि उसका after number आता है, है न, तो अभी देखो, first, fill in the blanks में, first वाला आपको count करके दिया है, 1 plus 1, 2, तो 1 के बात का number आया, now, 2 plus 1, 2 plus 1, तो 2 के बात कौन सा number आता है, 3, तो यहाँ पे क्या आएगा, 3, यहाँ पे क्या आएगा, 3, next, 3 plus 1, तो 3 में one आड करेंगे, तो कौन सा number आएगा, 4, which number, 4, next, यहाँ पे देखो, बीच में blank दिया है, है न, तो 4 का next number 5 है, तो 4 में कितना आड किया होगा, 1, 4 में one आड करेंगे, तो ही 5 नमबर आएगा न, ओके, now, 6, plus, 6 में कितना आड करेंगे, तो 7 आएगा, ओके, one, है न, अभी, अभी यह उल्टा होगया, answer दे दिया है आपको, है न, 8 answer दे दिया है, पर, one भी दे दिया है, तो one किस में आड किया होगा, चलो बताओ मुझे, ओके, तो 7 नमबर होगा, उसमें one आड किया होगा, तब 8 आएगा, क्यूं, कैसे आपने assume किया, क्यूंकि आपने क्या सोचा, 8 का before नमबर क्या है, 7, 8 का before नमबर क्या है, 7, और आपने क्या किया, 7 में, वन को आड किया, तो क्या आगे answer, 8, ओके, तो आपको ये वाली exercise, exercise 3 and exercise 4, आपको textbook में और notebook में, डोनों में exercise complete करनी है, ओके, तो हमने क्या सिखा, इसमें horizontal, vertical addition and adding 1, add करना है, 1 नमबर है न, तो ये session में हमने इतना, ये video में इतना सीखा, अब आगे का जो addition है, addition with 0 और other addition, we will learn in next session, तो देन, बाय, take care. आपको दो आपको दो